उत्तर प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी के चुनाओ के प्रभारी केंद्रिय सिक्सा मंत्री मानियसी धर्मेंदर प्रधान जी भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश के कर्मट अध्यक्स मानियसी स्वतंतर देश सिंग जी अपना दल के अध्यक्स माने सियासी स्पटेल जी निसाज पार्टी के अध्यक्स सिफ संजय निसाज जी भारती जनता पार्टी के रास्तिय मंत्री और गोरकपुर छेत्र के प्रभारी शेरविंद मेनन जी माननी सांशत गर्ण सिफ्युपरताप सुकला जी रवी किसन सुकला जी जै प्रकास निसाज जी कमलेश पास्वान जी विवेक ठाकुर जी छेत्रिय अध्यक्स डॉक्टर धरमेंदर सिंग जी महापौर सिसीता राम जैस्वाल जी हमारे बिधायक गर्ण डॉक्टर राधा मोंदा सग्रवाल जी सि महेंदरपाल सिंग जी सि फतेबाद्दूर सिंग जी सि राम चोहान जी विपिन सिंग जी डॉक्टर बिमलेश पास्वान जी भारती जनता पार्टी के चिल्लुपार सि प्रत्यासी सि राजे स्तिरपाटी जी से जन्वा से प्रत्यासी सी प्रदीप सुकला जी इंजिनियर सर्वन निसाद जी पूर विधान परिश्व सदस्ते सी बिनोत पांडी जी जिला ध्यक्स युदिश्टिर सिंग जी महानगर ध्यक्स राजेश गुपता जी आज के से कारिक्रम पस्तित विधायक्स सीतल पांडी जी पूर महापौर स्रिमतियंजु चौधरी जी सांसत महांत बालकनाजी प्रबीन निसाजी सीपी चन जी और विभिन सामाजिक सांस्कृतिक संगठनों और भारती जन्ता पार्टी से जुड़ेवे सभी पदादी कारिरुपस्तित कारिकर्ता भायो बेहनो महायोगी भगवान गोरकनाज के इस पावन धर्ती पर आज मुझे हमारी पार्टी के द्वारा गोरकपूर नगर विधानसवा छेतर से नामंकन करने के लिए आधिकिर्द किया गिया है और इस कारिकर्म में बिसेश रूप से सानिध्य पराप्त हो रहा है आधनिये ग्रह और सैकारता मंत्री माननिय स्यमित सहाजी का मैं सौसर पर देश के अंदर भारती जनता पार्टी के बिस्तार के साथ साथ दुनिया के सबसे बड़े राजनितिक दल के रूप में भारती जनता पार्टी को स्थापिच करने वाले भारती जनता पार्टी के संगठन को दुनिया के एक ईससी लोकतांतरिक संगठन के रूप में खड़ा करने के साथ ही 2019 में आधनिये प्रधान मंत्री जी के नेत्रत्व में देश के ग्रह मंत्री के रूप में आपने अपने जब पारी प्रारंब की तो इस पारी के रूप में पहली सौगात दी थी और वा सौगात थी कस्मीर से धारा 370 को सदेव के लिए समाप्त करके देश से आतंग बाद कर नामो निसान मिटाने का और दूसरा जो कार्य है पांसो वर्ष्टों के सिंतिजार को जिसमें हम लोगों की सेकड़ों पीडियां खब गई थी अयोध्या में इसी राम जन्म हुई पर भगवान राम के भब्य मंदिर के निर्माण का आज आपका गोरकपुर में इस आयोजन में आपका सानिज्य प्राप्त हो रहा है मिसासर पर उत्तरब्रदेश के कार्यकरताओं के साथ ही गोरकपुर के इन सभी कार्यकरताओं की ओर से देश के सस्वी ग्रय और सेकार्ता मंत्री मानिय मित्साजी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ भाईो बेनों हम सब जानते हैं कि उत्तरब्रदेश में भारती जनता पार्टी का संगठन प्रारंब से था लेकिन एक जीवन्त संगठन होना चाहिए और अपने दम पर अपने बल पर भारती जनता पार्टी अपने स्रयोग्यों को साथ लेकर गए नकेवल देश के सबसे बड़े राज्य में अपना बरचस्च और अपनी ताकत का दिखाएगा उत्तर प्रदेश के प्रभारी के रूप में मानियमित सहाजी ने जब 2013 में इस दाहित वकार निर्वहन क्याद 2014 में भारती जनता पार्टी ने अभूत्पूर सभलता प्राप्त की देश के भारती जनता पार्टी के रास्टिय ध्यक्स के रूप में 2017 में भारती जन्ता पार्टी को तीन चौथाई से दिक सीड उत्तरप्रदेश बिधान सवहाटी दिलवा करके उस समय अपने कुसल संगटन च्छंता च्छंता और भारती जन्ता पार्टी की ताकत का एसास अपने राजनितिक बिरोधियों को कराया था और 2019 में राश्तिय ध्यक्ष के रूप में जब उत्तरप्रदेश के अंदर एक महा गडबंदन बना था देश और दुनिया के तमाम जितने भी राश्तितिक बिसले सकते वे सभी इस बाच को मानते थे कि अब तो भारती जनता पार्टी का क्या होगा यूपी में और तब भी मानिया मिट्सा जी कहते थे कि उत्तरप्रदेश में भारती जनता पार्टी चौसर से पैसर सीट से कम नहीं जितेगी और भायो बेनो 2019 के लोग सवह चुनाओ में भी भारती जनता पार्टी ने भारी सफलता प्राप्त करके चौसर सीटे अपने सयोग्यों के साथ जीत करके महागडवंदन को पूरी तरह थेल कर दिया था आज मानिया मिट्सा जी का सानिद्य हम सब को यहाँ पर इस उसर प्राप्त हो रहा है मैं आप सब की और से मानिय ग्रह और सहकारता मंत्री भारत सरकार का हिरदे से स्वागत और विनंदन करता हूँ वायोबेनो उत्तर प्रदेश में पांच वर्सों के गौरान भारती जनता पार्टी की डवलिंजन की सरकार ने आदनिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन और उनके नित्रतों में जीवन के प्रतेक छेत्र में जनप एक स्वाँ पर खरावतरने का प्रियास किया सुरक्सा आस्पा का सम्मान गरीब कल्यानकारी योजनाओं को बिना भेदभाओं के हर गरीब को हर किसान को, हर नौजवान को, हर महिलाओं तक पहुँचाने और विकास की बड़ी बड़ी प्रियोजनाओं को आगे बढ़ाने का कारे जो किया वा इसलिए संबह हो पाया क्योंकि भारती जनता पार्टी की डवलिंजन की सरकार आधनिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन उनके नित्रत्व में मान्य से अमित साजी का मार्ग दर्सन उनका नित्रत्व उनकी पेणा नियंतर हम सब को प्राप्त होती रही और आज उसका पेणाम है उत्तरवर देश और देश के अंदर भारती जनता पार्टी नेत्रत्व के बारे में भारती जनता पार्टी की सरकारों के बारे में कोई भी ब्यक्ति एक नकारत्मक टिपणी नहीं कर सकता राजनितिक प्रतिदंदिता हो सकती है राजनितिक प्रतिसोद हो सकता है राजनितिक टिपणी हो सकती है लेकिन गरीब को बिना बहेद भाओ कि इसकी योशिना का लाब मिलना गरीब को मकान मिल जाना गरीब को सोचाले मिल जाना हर एक ब्रेक्टि को बिना बहेद भाओ कि इसकी आस्ता का सम्मान हो जाना और हर एक ब्रेक्टि को सुरक्षा की गारंटी दे देना ये अपने आप में एक बड़ी बात थी उत्तरप्रदेश ऐसे राज्य में जुन्दंगों से गर्षित राज्य था उसमें एक चुनौती थी लेकिन जब S.C. नित्रत होता है और निलंतर उनका मार्क दरस्वन प्रापत होता है तो कठिन से कठिन चुनौती को बैदना भी बहुत आसान हो जाता है और ये पांच वर्सों के अंदर उत्तरप्रदेश के अंदर भारती जन्ता पार्टी संगठन ने सरकार ने मिल करके वही पेणाम आज उत्तरप्रदेश की जन्ता के सामने दिया है क्योंकि आदने प्रधान मंत्री जी और आदने गरह मंत्री जी का अमार्ग दर्सन और पेणा निरन्तर हमें इन छेत्रों में प्राप्त होती रही आज जवãos पांच वर्स की अपने इस कारेकाल के साथ ही एक नई अगनी परिक्सा के साथ हम सब उतर रहे हैं इस उसर पर आज नामंकन के इस कारिकरम के उसर पर भी मानिये ग्रह मंत्री जी का सानिध्य गोरकपुर और पुर्वी उत्तर प्रदेश के कारिकरताओं का आज यहां पर प्राप्तो हो रहा है मैं एक बार फिर से महायोगी भगवान गोरकशनाथ की इस पावन धर्ती पर मानिये ग्रह मंत्री जी का मानिये धर्मेंदर प्रदान जी का प्रदेश अध्यक्षवी का और आजंतूग सभी अथितियों का और आप सभी कारे करताओं का भी हिर्देश स्वागत करता हो अविन उस पैणाम को देने के लिए हर एक कारे करता स्वयम में अपने आप में भारती जनता पार्टी का सिंबल बन करके वहाँ अपने अपने छेतर में, अपने अपने बूत में भारी बहुमत से भारती जनता पार्टी के पक्स में विजयी प्रदान करने में अपना योगदान दे प्यासीस पटेल जी भी और निसाज पार्टी के नेता डॉक्टर संजे निसाज जी भी आज इस कारिक्रम में यहाँ पर हमारे गड़बंदन के उत्तरब्लेज भारती जनता पार्टी के सयोगी हैं, वे भी आज इस सौसर पर फस्तित वे हैं, मैं उनका भी हिर्दे से यहाँ पर स्वागत करता हूँ, हमारे अन्य मानने विदायक गण भी यहाँ पर आये हैं, डुम्रिया गण से सीरागोहेंदर सिंग जी है, सैजनवा से सीतल पांडे जी है, मैदावल से सीराकेश सिंग बगेल जी है, और भी अपने सिस्वा से हमारे वहां के मानने विदायक पटे जीवी आज यहां कारेकरम में पस्तित हुए हैं इन सभी कारेकरताओं के साथ मिलकर के आप सभी भारतिय जंता पार्टी को विजयी बनाने में अपना योगदान देंगे आप सब को इस पूरे कारेकरम के परती लग करके बढ़ करके और हम लोग बिना किसी रुके ठके डिग लक्स joking प्राप्त करने के सामए और्निस प्रियास करेंगे अस विश्वास के साथ आप सब के प्रती मेरी सुबकामना हैं मोसम के विप्रीद परिस्द्यों के बाबजूत आप आए क्योंकि कल साइकार सेही लगातार वारी सरा्टरी भर बारी अस्ती सुवेभी बारी अस्त मित्रों अब मैं साधर आमंतीत करता हूँ तो नावांकन से पहले सियम योगी की ज़िए